बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। A day in my life में आपको वेलकम करते हैं और दुआ करते हैं अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे। और मैंने आपको बताया हुआ था कि मेरी सिस्टर आई हुई हैं और ये उसी दिन का व्लॉग है। तो एक हमने जो है वो Lasagna बनाया था, सिस्टर को मेरी बहुत पसंद है, घर में हम सबको ही पसंद है। तो बहुत इजी तरीके से मैं Lasagna बता बनाती हूँ। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए हो तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो बस आज जो है ना हमने Lasagna का प्रोग्राम बनाया था। ये ये वीडियो जो है मैं थोड़ा लेट अपलोड कर रही हूँ। तो यहाँ मैं इसके लिए कीमा बना रही हूँ और Lasagna के साथ जो है वो आ, मैंने थोड़े से जो है ना और दूसरा खाना भी बना लिया था, सालन भी बना लिया था, इसलिए कि पापा जो है ना वो ये चीज़ें ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं, तो फिर उनकी चीज़ उनके लिए भी जो है वो हमें ख़्याल रखना पड़ता है। तो इसलिए फिर वो सालन वगैरह सब मैंने रेडी कर लिया था और रोटी बना ली थी थोड़ी सी। तो बस ये हमने बनाया Lasagna और बहुत मज़े का Lasagna बना था, बहुत सिंपल तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से बनाती हूँ मैं। तो आप ज़रूर मुझे अगर रेसिपी चाहिए हो ना तो ज़रूर बताइएगा। तो बस ये साथ साथ चल रहा था और हंसी मजाक भी बहुत जा बहुत ज़्यादा चल रहा था। और इस <clears throat> इस दिन के बाद जो है ना वो मेरी सिस्टर चली गई थी, वो व्लॉग मैंने आपके साथ शेयर भी किया था। उस दिन मैंने जो है वो चिकन अंगारा बनाया था और उसकी रेसिपी तो मैं आपको बता चुकी हूँ, मेरी वीडियो में है, आप देखिएगा। तो बस ये हम लोगों ने एंजॉय किया, बहुत बहुत मज़ा आया और घर में जो है ना एक सन्नाटा सा हो गया, इसलिए कि छोटा बच्चा घर में होता है ना तो फिर इतनी ज़्यादा माशाल्लाह से रौनक हो जाती है। और वो बच्चा जो है ना वो हमको भी जो है ना मुझे और मेरी बेटी को अपनी ही एज का, तो घर में कोई दूसरा बच्चा नहीं है ना तो हम लोग उसके साथ जो पूरा वक्त बच्चे बने रहे और <laughs> उसके साथ मैंने बहुत सारा एंजॉय किया, खेला, बहुत मज़ा आता है मुझे। और आपको सुन के हैरत होगी कि वो मुझे बाजा कहता है, सब लोग मुझे बाजी कहते हैं और वो मुझे बाजा कहता है। तो उसके मुंह से मुझे बहुत अच्छा लगता है बाजा बोलना। <laughs> और आ, सब सब लोग जो है ना वो हंसते हैं जब सुनते हैं कि बाजा ये कैसा, मैं कहती हूँ हाँ ये इसलिए यही इसने मेरा बैंड बाजा बजाया हुआ होता है। तो बस इस तरह से, और वो उसी तरह से मेरे साथ खेलता है। तो बहुत माशाल्लाह से मुझे बहुत प्यार है अपने भांजे से। तो एक और बहन है हमारी जो कनाडा में रहती है, तो उसके बच्चे माशाल्लाह बड़े हैं, या मेरी बेटी से छोटे हैं, लेकिन ये कि उनके साथ भी हमने बहुत मज़ा किया था जब वो लोग आए थे। तो खैर बस यही सबसे छोटा बच्चा है हमारी फैमिली में, तो हमें बहुत उसके साथ मज़ा आता है। तो इसको Lasagna बहुत पसंद आया और बार बार वो मुझे ना खाने में कहता है बाजा आपने तो बहुत मज़े का बनाया है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो उसने सिर्फ Lasagna ही खाया और माशाल्लाह खूब इंजॉय किया। तो रात के टाइम हम लोग उसको, रात के टाइम में हमने जो है वो टेलीफिल्म भी लगा ली थी, जो मज़ाहिया ड्रामे आते हैं हम टीवी से, तो वो हम लोग जो है ना वो लगा लिया था और वो इंजॉय कर रहे थे, उसके साथ खाना पीना भी चल रहा था। तो Lasagna की पार्टी जो है ना वो एक बार और शुरू हो गई थी रात के टाइम में। तो हम गर्म कर कर के सब लोग खा रहे थे। मैंने तो नहीं खाया दोबारा, इसलिए कि इतना ज़्यादा हैवी हो जाता है और गर्मी बहुत ज़्यादा थी। लेकिन मेरी सिस्टर, बेटी और ये सब लोग जो है ना वो दोबारा भी खाया उन्होंने। और मैंने बनाई भी बड़ी डिश थी ताकि सब लोग आराम से अच्छी तरह से खाएं और हमें खाने में यही खाना था।
पापा के लिए तो हमने सालन बना लिया था। तो बस इस तरह से हमारा जो है ना इंजॉयमेंट चल रहा था, किचन में Lasagna बन रहा था और मेरा भांजा जो है ना वो मुसलसल मेरे साथ साथ था। मैं उसको बार बार दूर भी कर रही थी कि आप उधर सामने ही बैठो, तो वो काउंटर पे चढ़ के बैठ जाता है और मज़े मज़े की बातें भी करता रहता है। और आप देखें छोटा सा हाथ भी नज़र आ रहा होगा ना, तो बस अब मैं असेंबलिंग करना शुरू हुई ना तो वो मेरे साथ यहीं काउंटर पे ही बैठ गया था और माशाल्लाह से बातें भी कर रहा था और मैं उसको बार बार बोल भी रही थी कि हाथ बीच में नहीं लेकर आना, चीज़ें बहुत ज़्यादा गर्म है, तो वो बात भी मान रहा था और हमारे साथ मज़ेदार बातें कर रहा था, तो खूब हंसी आ रही थी हम लोगों को, हम लोग खूब इंजॉय कर रहे थे, तो बहुत ही मज़ा आया। अ, मेरी सिस्टर बहुत कम रहने के लिए आती है और अगर आती भी है तो शाम दोपहर में आती है और शाम में या रात में इस तरह से चली जाती है। तो काफ़ी अरसे के बाद वो रहने आई थी ना, तो बहुत इंजॉय किया हम लोगों ने। और सुबह का नाश्ता मैं आपके साथ जो है वो शेयर नहीं कर सकी थी, तो पराठे और अंडे इससे ये भी नाश्ता हुआ, फिर फ्रेंच टोस्ट भी उसने कहा था बना दें, लेकिन जो है वो मैं बना नहीं सकी। तो नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह, अभी तो छुट्टियां हैं तो मेरी बेटी के भी सेमेस्टर ख़त्म हो जाएंगे, तो फिर वो दोबारा से हमारे यहाँ रहने आएगी एक दिन दो दिन के लिए, तो फिर इंशाल्लाह वही व्लॉग्स मैं आपके साथ शेयर करूँगी। फिर हम लोग बाहर जाने का भी कुछ प्रोग्राम बनाएंगे, अभी तो गर्मी भी बहुत ज़्यादा थी तो इस वजह से हम लोग जा नहीं सके। तो देखिए यहाँ लेयरिंग कर रही हूँ मैं और इसको अब ओवन में रखेंगे। रात हो चुकी थी, डिनर का टाइम तकरीबन होने वाला था और चीज़ भी मैंने खूब सारी भर के अच्छी तरह से डाली थी, तो तभी मज़ा आता है जब चीज़ें जो वगैरह जो है ना वो अच्छी तरह से पड़ी हुई हों चीज़ों में, तो तभी हम लोगों को जो है ना अच्छा लगता है खाना। तो खैर कम ज़्यादा जो है वो इंसान की ज़िंदगी का हिस्सा है और वो चलता ही रहता है। कम ज़्यादा से इंसान को कभी भी नहीं घबराना चाहिए और हमेशा खुश रहना चाहिए। देखें लेयरिंग हो रही है यहाँ पे और एक छोटा सा बच्चा नज़र आ रहा है ना, भांजा बैठा हुआ है मेरा साथ साथ और बहुत माशाल्लाह से बातें कर रहा था। हम लोग खूब हंस रहे थे, खूब हंसी मजाक हो रहा था। तो जब भांजा आता है ना मेरा तो घर में शोर हो जाता है और वैसे हमारे घर में खामोशी रहती है, इसलिए कि बेटी मेरी अपने रूम में पढ़ती रहती है, मैं बैठी रहती हूँ, अपनी वीडियोज़ वगैरह करती रहती हूँ, सोचती रहती हूँ, लिखती रहती हूँ, अब मुझे क्या बनाना है, अब मुझे क्या क्या करना है, किस तरह से क्या करना है। तो बस ये देखें हो गया ये रेडी और अब हम इसको एंजॉय करेंगे। लंच में हमने खाया था इसको और उसके बाद आप एंड में आपको दिखाती हूँ कि क्या हुआ था हमारे साथ। हुआ ये था कि बार बार गर्म होने से ना डिश जो है ना वो बहुत ज़्यादा मैसी हो जाती है। ज़ाहिर सी बात है हम इसको बार बार गर्म कर रहे होते हैं ना, तो फिर ये डिश जो है ना वो हमारी मैसी हो जाती है। तो बस देखिए Lasagna की लेयर्स हो गई। अब हम Lasagna को जो है ना ओवन में रखेंगे और बस इसको और बस फिर इसको मैंने जो है ना निकाल के दोबारा से ओवन में रखा था, ग्रिलर ऑन करके चार से पाँच मिनट, ताकि ऊपर से भी एक अच्छा सा कलर आ जाए। और कलर नहीं आएगा ना Lasagna पे तो फिर मज़ा नहीं आता। तो देखिए बस दोबारा रखा और अब मैं निकालूंगी इसको। तो मज़ेदार धुआंधार Lasagna तैयार हो चुका है, बहुत मज़े का बना था। इसकी रेसिपी आपको चाहिए तो मुझे बताइएगा, मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। व्यूवर्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो देखें तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
और इसके लिए मैं पहले से आपका thank you करती हूँ। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और कमेंट भी कीजिएगा, लाइक का बटन भी दबा दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। और देखें ये ज़बरदस्त धुआंधार Lasagna देखा आपने कितना ज़बरदस्त तैयार हुआ है, वाकई में बहुत मज़े का था ये। और मैंने इतना ही खाया था, उससे ज़्यादा खाया नहीं जा रहा था। तो बस ये देखें हो गया। फिर लंच में हमने यही खाया था, इसी का ट्रे को मैंने पूरा ओवन में रख दिया था और दोबारा गर्म कर लिया था, तो बहुत प्रॉपर सा अच्छा सा गर्म हो जाता है। तो देखिए मेरी डिश का क्या हाल हुआ है, लेकिन ये अभी आप देखिएगा कैसी चमक जाएगी बिल्कुल। मैं इसको बिल्कुल clean कर दूँगी और हमेशा मैं इसी तरह से करती हूँ, कोई भी चीज़ बेक करती हूँ और फिर उसको डिश को बहुत अच्छी तरह साफ़ कर देती हूँ। ये देखें मैंने इसमें सिरका ऐड कर दिया है, थोड़ा सा पूरा हर तरफ सिरका कर दिया और उसके ऊपर मैं जो है ना सोडा स्प्रिंकल कर दूँगी। और देखें अब मैं सोडा डाल दूँगी इसके ऊपर। खाने वाला जो सोडा होता है ना हम लोग यूज़ करते हैं पकौड़ों के लिए, बस वो मैं इस पर ऐड कर दूँगी। और इसके ऊपर मैं डाल दूँगी गरम गरम पानी, बिल्कुल बॉईल किया हुआ पानी है मेरे पास, वो मैं इस पर ऐड कर दूँगी और इसको हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे। ये देखें, और मैंने इसको आधे पौने घंटे छोड़ दिया था ताकि सब तरफ से जो है ना ये अच्छी तरह से निकल जाए। बहुत ईजी तरीके से साफ़ हो जाती है। इस तरह से आपका कोई भी बर्तन जो है वो ख़राब हो जाए या ग्लास की इसी तरह से कोई डिशेज़ ख़राब हो जाए ना, आप इस तरह से साफ़ कर सकते हैं। और इसको मैंने कवर कर दिया था इसी के कवर से। और देखें बस थोड़ी देर छोड़ा था इसको मैंने, आधा पौना घंटा। पानी थोड़ा सा गर्म ही है, लेकिन अब मैं इसकी क्लीनिंग शुरू कर दूँगी। स्कॉच ब्राइट से सब तरफ से मैं इसको साफ़ करूँगी। पहले मैंने देखी बटर नाइफ़ लिए और हल्के हाथों से मैं सारा निकाल लूँगी ताकि बटर नाइफ्स के जो निशान है ना वो भी इसके ऊपर ना पड़े। और बटर नाइफ़ भी मैंने इसलिए लिए कि शार्प नहीं होती है। तो बस ये देखें मैं अच्छी तरह से इसको निकाल, सारा मैं इसी तरह से निकाल के, और पानी असल में गर्म था थोड़ा सा ज़्यादा, तो इसलिए मैं हाथ पानी में नहीं डाली थी। देखिए कितनी ईजी तरीके से निकल रहा है ना इसलिए। और तो इससे जो स्टीम बनी है ना कवर करने की और गर्म पानी से, तो उससे ये बहुत जल्दी से जो है ना निकल जाएगा सारा। और बाहर से भी मैंने साफ़ कर दिया था, इसलिए कि जब Lasagna पका था तो थोड़ा सा बाहर की तरफ भी आया था, चीज़ वगैरह होती है इसमें। और थोड़ी देर के लिए दोबारा कवर किया था। और अब बस अब मैं पानी को फेंकूँगी और स्कॉच ब्राइट से इसकी अच्छी तरह से जो है ना सफाई करूँगी। और बिल्कुल मेरी डिश जो है ना साफ़ हो गई थी, चमक गई थी। फिर मैंने उसको दोबारा सुखा के और दोबारा उसी जगह पे रख दिया था। तो चीज़ों की कदर क्या करें, मैं अक्सर व्लॉग में आपको बताती हूँ, जो भी चीज़ अल्लाह ताला ने दी है, चाहे वो पहनने की है, खाने की है या कोई भी हमारे इस्तेमाल की चीज़ है, उसकी हमेशा हमें कदर करनी चाहिए। तो बस ये देखिए स्कॉच ब्राइट से ईज़ी तरीके से आराम से निकल जाएगा। और ये मेरी आस्तीन जो मेरी हमेशा से आदत है ऊपर करके काम करने की, नीचे थी तो मुझे बहुत तंग कर रही थी, मैंने इसको ऊपर कर ही लिया। तो मैं कोशिश कर रही थी कि व्लॉग है तो चलो मैं नीचे करके काम कर लूँ, लेकिन भाई जो नहीं काम हो सकता वो नहीं हो सकता। तो बस ये देखें अब मैं इसको जो है ना, देखिए पानी गर्म है तो मैं नाइफ़ की मदद से स्कॉच ब्राइट जो है ना इसके अंदर फैला रही हूँ ताकि ये सारा साफ़ हो जाए। बस ये सब निकल गया था। उसके बाद मैंने जो है डिश वॉश लिया, डिश वॉश लेके और अच्छी तरह से इसको साफ़ कर लिया।
और बस देखिए इस तरह से मैं इसका रब करती जा रही हूँ स्कॉच ब्राइट से और उसको निकालती जा रही हूँ एहतियात के साथ, ताकि इसके एजेस वगैरह भी जो है वो थोड़े से भी ना टूटें। और डिश वॉश ले लूँगी मैं, डिश वॉश थोड़ा सा डाल के और इसको बस मैं clean कर लूँगी अच्छी तरह से। पानी डालती जा रही थी ताकि जो भी स्टैंड्स पे लगा हुआ, जो भी लगा हुआ हो ना, तो वो मुझे समझ में आता रहे और मैं उसको देख देख के निकालती रहूँ। तो इस तरह से मैंने इस डिश को अच्छी तरह से वॉश कर लिया था। आप भी इसी तरह से कर सकते हैं। कोई भी आपके इस्तेमाल के बर्तन ख़राब हो जाए तो गर्म पानी जो है ना वो बहुत काम करता है और सिरका सोडा डालने से स्मेल नहीं आती है और इजीली आप जो है वो काम कर लेते हैं। और जब ये शीशे वगैरह की चीज़ें ना, ये बहुत अच्छी तरह से चमक भी जाती हैं। बस ये मैंने इसको अच्छी तरह धो लिया और देखिए मेरी डिश जो है ना वो अच्छी तरह से साफ़ हो जाएगी। अभी आपको दिखाऊंगी भी आगे कैसी स्पार्कलिंग जो है ना शाइनिंग इसमें आ रही थी और मेरा दिल जो है ना वो हमेशा की तरह अल्हम्दुलिल्लाह खुश हो गया था। इसलिए कि मुझे गंदी चीज़ों से ना बहुत ज़्यादा चिढ़ होती है। मैं कभी भी बर्तन और जो गंदे कपड़े ये सब घर में नहीं रखती हूँ, मुझे नहीं पसंद है ये बिल्कुल भी। बहरहाल अपनी अपनी आदत होती है, बचपन से हमारी आदत अम्मी ने इसी तरह से डाल दी थी तो वही हमारी आदत हो गई है। तो बस ये देखें सारा साफ़ कर लिया मैंने और इसको मैंने टिश्यू से सुखा भी लिया था ताकि जल्दी से ड्राई हो जाए और मैं इसको वापस जगह पे रख दूँ। ये देखें एक छोटा सा बच्चा। I hope आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा और ज़रूर शेयर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लगती हैं। लिंक ज़रूर शेयर करूँगी रेसिपीज़ का। इंशाअल्लाह ताला फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।